इस मेडिकल कंडीशन को Keratosis Pilaris कहते हैं। अगर आप इससे सफ़र कर रहे हैं तो ये तीन चीज़ें आपको हमेशा ध्यान में रखनी है। सबसे पहली चीज़ है कि आप इस एरियाज़ को फिजिकली बिल्कुल भी एक्सफोलिएट नहीं करेंगे। आप जितना ज़्यादा फिजिकल एक्सफोलिएशन इस पर करेंगे, ये उतना ज़्यादा वर्स होने के चांसेस होते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको हमेशा इसको मॉइस्चराइज रखना है। हम जितना ज़्यादा मॉइस्चराइज करेंगे, ये कंडीशन उतनी बेटर होती जाएगी। और तीसरे और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है कि इस कंडीशन में आपको Chemical Exfoliation यूज़ करने हैं। Chemical Exfoliation में कई सारे मॉलिक्यूल्स यूज़ हो सकते हैं, जैसे कि benzoyl peroxide, lactic acid, glycolic acid, urea या फिर अमोनियम लैक्टेट। इनमें से किसी भी एक या दो प्रोडक्ट के कॉम्बिनेशन के प्रोडक्ट्स को आप यूज़ कर सकते हैं। कुछ प्रोडक्ट्स मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किए हैं, इनको आप रोज़ रात में यूज़ करना है और सुबह के टाइम आपको मॉइस्चराइज करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। आखिरी और एक बोनस पॉइंट जो आप याद रख सकते हैं कि Keratosis Pilaris condition मिड या फिर लेट थर्टीज़ में काफ़ी हद तक ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाती है। लेकिन अगर आपने अपने अर्ली डेज में बहुत ज़्यादा स्क्रबिंग या फिर एक्सफोलिएशन किया है तो शायद इसको और ज़्यादा टाइम लगे। तो I hope इस वीडियो के थ्रू आपको बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिली है। ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोज़ के लिए आप चैनल को फॉलो ज़रूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।